Hello students, welcome on your own platform the Great Geniuses classes. तो आज हम फिर हाजिर हैं बेटा एक नई क्लास लेकर, जिसका नाम है क्विक रिवीजन में क्विक शॉर्ट में, जिसके चैप्टर का नाम है change in profit sharing ratio. तो बेटा आज हम करने वाले हैं, आज हम कुछ ऐसी चीजें सीखने वाले हैं जो आपके admission of partner, retirement of partnership, dissolution of partnership तीनों में काम आने वाली हैं। जैसे कि रिजर्व दिया हो तो उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है, क्यों करना है, क्या कंसेप्ट रहता है, और अगर लॉस है लॉस को <clears throat> राइट ऑफ कैसे करते हैं, पुरानी गुडविल है उसको राइट ऑफ कैसे करते हैं, गुडविल क्या होती है। बहुत सारे क्वेश्चनों के जवाब मिलने वाले हैं जिनके बारे में बच्चा जानने को बड़ा उत्सुक रहता है। और आपको एक बात बता दूं बेटा, ये जो चैप्टर है ये वाला चैप्टर हमारे प्लस टू का सबसे आसान चैप्टर है, सबसे आसान सबसे प्यारा चैप्टर है बेटा, जिसका नाम है change in profit sharing ratio. तो क्या चैप्टर है, ये नाम कैसे आया, सबसे पहले हम बिल्कुल बेसिक से start करेंगे बेटा। हमारे जो कंसेप्ट है वो है हमारा रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप। री मैंने क्या होता है बेटा, री मैंने क्या होता है, री मैंने होता है दोबारा, कॉन्स्टिट्यूशन मैंने होता है निर्माण करना, दोबारा निर्माण करना। किसका बेटा, पार्टनरशिप का। पार्टनरशिप का हम क्या करने वाले हैं, दोबारा निर्माण करने वाले हैं। देखो बेटा हम क्या करते हैं, घर की रिनोवेशन करवाते हैं या प्लॉट लेते हैं, घर बनाते हैं, फिर उसके बाद क्या होता है, 25 साल 30 साल बीत जाते हैं, बड़े अच्छे बीत जाते हैं बेटा। उसके बाद हमें लगता है बेटा अब नए डिजाइन का घर बनाना है हमें, तो हम क्या करते हैं, उसको रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, दोबारा बनाते हैं बेटा, है ना, रिकंस्ट्रक्ट करना। वैसे ही पार्टनरशिप को भी रिकंस्ट्रक्ट किया जाता है। सर कैसे करते हैं पार्टनरशिप को रिकंस्ट्रक्ट, कैसे होगा रिकॉन्स्टिट्यूशन पार्टनरशिप का? पार्टनरशिप तो क्या होती है, पार्टनरशिप है मैं और मेरा दोस्त रमन है, हम दोनों, मैं और मेरा दोस्त, हम दोनों पार्टनर बन गए, हम दोनों पार्टनर हैं। अब क्या होता है, पार्टनरशिप का रिकॉन्स्टिट्यूशन कैसे होता है, पार्टनरशिप को दोबारा क्यों बनाएंगे? देखिए बेटा क्या होता है, सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा पार्टनरशिप रिजल्ट किसका होता है, पार्टनरशिप एग्रीमेंट का रिजल्ट होता है। पार्टनरशिप रिजल्ट किसका होता है, एग्रीमेंट का। अब पार्टनरशिप एग्रीमेंट का रिजल्ट होता है जब आप इस एग्रीमेंट में जरा सा भी चेंज करते हैं, जरा सा भी, इतू सा भी चेंज करेंगे तो पार्टनरशिप का एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। <clears throat> Partnership का एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। तो हमें क्या जरूरत पड़ेगी, हमें एक नया एग्रीमेंट बनाना पड़ेगा, और जो नया एग्रीमेंट बनता है उसी को ही बोलते हैं रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप। जब नया एग्रीमेंट बनेगा उसी को ही बोलेंगे री रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ पार्टनरशिप। अब किन किन केसेस में हम क्या करते हैं, दोबारा हम क्या करते हैं, पार्टनरशिप बनाते हैं, रिकॉन्सिलिएशन दोबारा करते हैं। तो वो है बेटा सबसे पहले जैसे मैं और मेरा दोस्त आपको पता है पार्टनर हैं, पहले हम थ्री रेशो टू में डिवाइड करते थे, मतलब सिक्सटी परसेंट और फोर्टी परसेंट। अब रमन ने बोला कि राजन यार अब ना हम क्या करते हैं, हम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट डिवाइड करेंगे। तो हमने क्या किया बेटा, हमने क्या ऐसे थोड़ा चलेगा रमन जी, हमें पार्टनरशिप एग्रीमेंट में लिखवाना पड़ेगा। देखिए दोस्ती अपनी जगह है, व्यवहार अपनी जगह है, हम व्यवहार में कोई बदलाव नहीं लेके आएंगे। हम क्या करते हैं, पार्टनरशिप में भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करवा लेते हैं। तो हमने क्या किया बेटा, हमने एक नया एग्रीमेंट बनाया और उस एग्रीमेंट में हमने लिखवाया कि आज से नेक्स्ट ईयर से हम क्या करेंगे, हम दोनों पार्टनर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के लिए पार्टनर होंगे। ओके बेटा, ये हमने क्या किया, ये पहला केस था जब एग्रीमेंट, पुराने एग्रीमेंट को खत्म किया गया, जिसका नाम था change in profit sharing ratio among the existing partners. Existing partner, partner वही है, ना तो कोई आया है ना कोई गया है, हम वही दो पार्टनर हैं जो क्या करने वाले हैं, आपस में ही अपने रेशो में चेंज करने वाले हैं। ऐप-, ऐ-, ऐसे नहीं होता बेटा कि हमने बात कर ली और चेंज हो गया, एग्रीमेंट नया बनवाना पड़ेगा। तो दूसरा केस आता है admission of a new partner. देखिए पहले एग्रीमेंट में रमन और राजन थे, अब एंट्री होने वाली है हमारे गुरप्रीत सिंह जी की, है ना। तो गुरप्रीत सिंह जी को नया पार्टनर बनाने वाले हैं, तो नया पार्टनर जब आएगा तब भी हमें क्या करना पड़ेगा। गुरप्रीत कह रहा है सर आपका काम तो बहुत अच्छा चल रहा है, हम मुझे भी पार्टनर बना लीजिए। मैंने बोला जरूर सर, आप भी आइए, पार्टनर बनिए हमारे साथ, हम भी कमा रहे हैं, आप भी अच्छा कमाइए। तो गुरप्रीत भी पार्टनरशिप में आ गया। अब नया पार्टनर, देखो मैंने गुरप्रीत को भी बोली सेम चीज, क्या बोली, भाई दोस्ती अपनी जगह है, हम क्या करेंगे, एग्रीमेंट में लिखवाएंगे तेरा नाम प्रॉपरली, कानूनी तरीके से, पूरा लिखित रूप से आप मेरे पार्टनर बनोगे हमारी पार्टनरशिप में। गुरप्रीत ने बोला यस यस, उसको क्या चाहिए। चलिए उसके बाद हमने नया एग्रीमेंट बनाया। अब र-, फर्म में तीन पार्टनर हैं, रमन, राजन और गुरप्रीत। अभी एडमिशन ऑफ पार्टनर, जब एक नया पार्टनर आता है तो पार्टनरशिप को क्या किया जाता है, रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। तीसरा आता है रिटायरमेंट ऑफ एग्जिस्टिंग पार्टनर। अब पार्टनरशिप अच्छी चल रही है बेटा, पचास साठ साल बीत चुके हैं, अब गुरप्रीत जी हो चुके हैं बूढ़े बेटा, उन्हें क्या जरूरत पड़ेगी। मैंने गुरप्रीत को बुलाया, गुरप्रीत के पास गया, गुरप्रीत खांसी कर रहा था। मैंने कहा गुरप्रीत जी क्या हुआ? गुरप्रीत जी कहते बस उम्र का इंतजा है और उसके कारण खांसी आ रही है। मैंने बोला गुरप्रीत जी आपको ना अब घर पे रेस्ट करना चाहिए, अब ना अब आपको बिजनेस में नहीं रहना चाहिए, अब आप रेस्ट कीजिए, मैं आपको आपका आप क्या करते हैं, आप रिटायर, रिटायरमेंट ले लीजिए और रिटायरमेंट के आपको कुछ बेनिफिट भी मिलेंगे। तो गुरप्रीत जी मान गए। तो मैंने गुरप्रीत जी को बोला अब हम दो पार्टनर रह गए, हम दो पार्टनर रह गए, कौन कौन, अब गुरप्रीत, रमन और राजन पार्टनर रह गए, तो रिटायरमेंट हो गया एक पार्टनर की, है ना। तो ऐसे करके हमने क्या किया, दोबारा एग्रीमेंट बनाया। और ऐसे ही बेटा एक जब एक पार्टनर की डेथ हो जाती है तब भी पार्टनरशिप को दोबारा बनाया जाता है, और परमात्मा न करे ऐसा कभी हो। और अमलगामेशन ऑफ टू पार्टनरशिप, जब एक दो फर्में आपस में मिलकर एक नई फर्म बना लेती हैं तो उन दोनों के एग्रीमेंट नील हो जाते हैं और एक नया एग्रीमेंट बनता है, उसे बोलते हैं अमलगामेशन ऑफ पार्टनरशिप।
उसके बाद आता है बेटा, ये हमने सारा पढ़ लिया। अब हमारा चैप्टर है change in profit sharing ratio. Change in profit sharing ratio क्या होता है? जब दो पार्टनर आपस में अपनी सहमति से क्या करने हैं बेटा, वो आपस में अपने रेशो को चेंज करने वाले हैं, किसी को कम मिलेगा किसी को ज़्यादा मिलेगा। जैसे कि मान लीजिए दो पार्टनर थे, मान लीजिए दो पार्टनर हैं, दो पार्टनर हैं राजन और रमन हैं। पहले क्या करते थे, 60 और 40 में डिवाइड करते थे। अब उन्होंने कहा नया क्या करेंगे, 50-50 डिसाइड करेंगे। तो क्या होगा, ये क्या था, ये ओल्ड रेशो था, ये क्या है सर, ये न्यू रेशो है। तो क्या हुआ, 60 से राजन को 50 मिलेगा तो राजन को 10 रुपए कम मिलेंगे, तो ये क्या होगा, ये होगा सर सेक्रीफाइस। राजन ने सेक्रीफाइस कर दिया, दोस्ती के लिए राजन ने अपना हिस्सा त्याग दिया। और यहां पर 40 से 50 मिलेंगे, यहां पर क्या होने वाला है, प्लस 10, तो ये क्या करेगा, ये गेन करेगा। रमन क्या करेगा, गेन करेगा। तो सेक्रीफाइस क्या होता है, जिस पार्टनर को उसके पुराने रेशो से कम रेशो मिलने वाला है, जो अपना हिस्सा कम करेगा, जो अपना हिस्सा सरेंडर करेगा, जो अपना हिस्सा त्यागेगा, उसको बोलते हैं सेक्रीफाइस। और जिस बंदे को पुराने हिस्से से ज्यादा मिलने वाला है वो होता है न्यू, गेन करता है। ठीक है बेटा। अब उसके बाद आता है <clears throat> एडजस्टमेंट क्या करनी है अपने को इस चैप्टर में। एडजस्टमेंट क्या सीखने वाले हैं बेटा, एक तो है डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशो, फिर accounting for goodwill, treatment of reserve and, uh, accumulated profit, accounting for revaluation of asset and reassessment of liability, adjustment of capital, ये हम सीखने वाले हैं। सेक्रीफाइस रेशो क्या होता है, whenever there is a change in the profit sharing ratio, one or more existing partner have to surrender some of the share. जब एक दो पार्टनर आपस में अपना हिस्सा त्यागते हैं किसी दूसरे के लिए, दूसरे पार्टनर के लिए, उसको बोलते हैं सेक्रीफाइस। और जो बंदा हिस्सा गेन कर रहा है, जिसको हिस्सा ज्यादा मिल रहा है, पहले उसको 40 मिलते थे, अब उसको 50 मिल रहे हैं, तो क्या कर रहा है, वो गेन कर रहा है बेटा। तो गेनिंग रेशो, सेक्रीफाइस रेशो का फॉर्मूला होता है ओल्ड माइनस में न्यू। अब ओल्ड मान लो 60 मिले, न्यू 50 मिले, तो ये क्या किया, पुराने से 10 रुपए कम मिले, तो 10 रुपए आपने क्या कर दिया, सेक्रीफाइस कर दिया। 10 रुपए आपने क्या कर दिया, सेक्रीफाइस कर दिया। और अगर पुराना 40 था, अब आपको 50 मिले, तो आपने क्या कर दिया, 10 रुपए आपको एक्स्ट्रा मिले हैं, 10 रुपए प्लस हुए हैं, ये क्या कर दिया आपने, गेन कर दिया। ठीक है बेटा। 40 माइनस 50, वैसे आंसर माइनस का होता है, अगर माइनस का आंसर आए तो वो गेन कर रहा है, बट आपको प्लस माइनस में ध्यान नहीं देना है, आपको सिर्फ ये देखना है 40 से 50 हुआ है, उसको एक्स्ट्रा मिलने वाला है। और गेनिंग रेशो का अगर फॉर्मूला निकालें तो क्या होता है, न्यू माइनस ओल्ड होता है। ठीक है बेटा। उसके बाद आता है हमारा इलस्ट्रेशन। ए और बी पार्टनर हैं टू रेशो वन में, तो हमारा ए और बी का ओल्ड रेशो कितना हुआ, two ratio one, A B two ratio one. उसके बाद they agree to share profit losses equally equally, तो वो क्या करेंगे, इक्वल इक्वल प्रॉफिट बांटेंगे। तो देखो बेटा, ये है हमारा ओल्ड रेशो, ये है हमारा न्यू रेशो। हम क्या करेंगे, ओल्ड माइनस न्यू। तो पहले ए का निकालते हैं, ए का निकालेंगे बेटा ओल्ड, ओल्ड कितना है, ये क्या है, two, two plus one three, तो टू बाई थ्री। ए का रेशो क्या हुआ, टू बाई थ्री माइनस ये क्या है, one, one plus one two, one by two, old minus में न्यू।
एलसीएम लेंगे बेटा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री को सिक्स से गया टू, टू टू ज़ा four minus three, one by six, चार से तीन हुआ है, इसने क्या किया बेटा, इसने सेक्रीफाइस किया है। फोर से थ्री हुआ है, इसने सेक्रीफाइस किया है। ऐसे बी का निकालते हैं बेटा, बी का निकालेंगे, बी का रेशो कितना है old, one, one by total, two और वन कितना हुआ थ्री, माइनस बी का कितना है one by two, three two ज़ा सिक्स, टू माइनस थ्री, देखो यहाँ से टू से थ्री हुआ है, ये क्या हुआ, ये प्लस हुआ है, इसका मतलब वन बाई सिक्स, ये क्या आ गया गेन। तो बी ने किया है गेन और ए ने किया है सेक्रीफाइस, इस प्रकार से निकालेंगे गेन और सेक्रीफाइस। क्लियर है बेटा? बिल्कुल आसान सा पॉइंट है, बिल्कुल आसान चैप्टर है, बिल्कुल इजी चैप्टर है अकाउंट्स का। उसके बाद हम पढ़ते हैं गुडविल के बारे में। सर गुडविल क्या होती है बेटा? देखिए अब आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं, मुझे आपको अगर पढ़ाना मेरा अच्छा लगा तो देखो बेटा, देखिए हम अपनी तरफ से एफर्ट करते हैं। ये जो एफर्ट यूट्यूब पे किए जा रहे हैं आपको कुछ सिखाने के लिए, ये निष्काम भाव से किए जा रहे हैं बेटा, है ना। तो ये एफर्ट जो कर रहे हैं ये हम किस लिए कर रहे हैं? ताकि आपकी, आपके बीच हमारी पहचान बने, आपके बीच हमारी गुडविल बने। जिस दिन गुडविल बन जाएगी उस दिन हम अच्छे हो जाएंगे, हमको लोग जानने लगेंगे। तो इसका मतलब देखो बड़ा, हमारे सिरसा में ना, हमारे एरिया में एक, अ, स्वीट्स फेमस है, शॉप फेमस है, वो बहुत सालों से उनका पुराना शॉप है। तो वो क्या कर रहे हैं, वो उनका गुडविल है, उनका अच्छा नाम है, उसी को बोलते हैं गुडविल बेटा। हमारे एरिया में एक online platform है, कोचिंग प्रोवाइड करवाता है, great geniuses क्लासेस जो हमारा है बेटा, उसका भी बहुत अच्छा नाम है। इसका मतलब क्या है, उसकी गुडविल अच्छी है, उसकी रेपुटेशन है। तो देखो गुडविल का फायदा क्या होता है। अब गुडविल का फायदा क्या होता है? गुडविल का फायदा ये होता है बेटा, आपने मुझसे पूछा, आप हमारे, हमारे शहर में आए और देखिए हमारे शहर में आएंगे तो हमारे लिए अतिथि हो, अतिथि देवो भव। तो हम क्या करेंगे बेटा, हम आपको बोलेंगे, आपको बोलना सर ये मुझे ये चीज़ खानी है, तो मैं क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा सर जी वहाँ चले जाइए, वहाँ पर सबसे बेस्ट मिलेगी। आप यहाँ पर शिफ्ट हो गए, आपकी जॉब यहाँ पर ट्रांसफर हो गई, आपके पापा की, आपके पापा ने मुझे फ़ोन किया, राजन सर कोचिंग लगवानी है बच्चों को, कहाँ पर लगवाएं? मैंने बोला जी great geniuses में लगा दीजिए, राजन सर के पास लगवा दीजिए। तो मतलब क्या है, गुडविल है, नाम है, रेपुटेशन है। तो ऐसे ही बेटा क्या होता है, गुडविल का मतलब क्या होता है, गुडविल का मतलब होता है अच्छा नाम, अच्छा रेपुटेशन। और जिस, जिसको हमने कैसे कमाया है, ऐसा नहीं है कि ग्रेट जीनियस मार्केट में आते ही बूम पे चला गया, ऐसा कुछ नहीं हुआ बेटा। हम धीरे-धीरे हमने मेहनत करी है, हमने ईमानदारी से गुडविल कमाई है, राजन सर ने मेहनत करी है, उसके बाद गुडविल कमाई है। तो ऐसा ही गुडविल क्या होता है, गुडविल जो मालिक द्वारा, जो ओनर द्वारा उसकी ईमानदारी से, उसकी मेहनत से कमाई जाती है, उसको बोलते हैं गुडविल। अब गुडविल क्या होता है, गुडविल से फायदा क्या होता है? गुडविल से फायदा ये होता है कि हम नॉर्मल बंदे से, जैसे मेरी भी स्वीट शॉप है, आपकी भी स्वीट शॉप है, बट मेरी गुडविल अच्छी है तो कस्टमर मेरे पास ज़्यादा आएंगे, तो मेरा प्रॉफिट आपसे अच्छा प्रॉफिट निकलेगा, मेरी सेल आपसे अच्छी सेल निकलेगी।
गुडविल होती क्या है? गुडविल एक इंटेंजिबल असेट है, गुडविल एक वैल्यूएबल असेट है, वैल्यू होती है पैसे में। गुडविल से हम एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाते हैं, ये मैंने सब बता दिया। Goodwill is, its value is liable to constant fluctuation और its value only when entire business is sold. जब बिजनेस सारा बेचा जाता है तो इसको तब बेटा उसकी वैल्यू निकाली जाती है, और एग्जैक्ट वैल्यू निकालना किसी के नाम की बड़ी डिफिकल्ट होता है। उसके बाद आता है बेटा सारा हो गया, हम इस पे डेप्रिसिएशन नहीं लगता गुडविल पे, गुडविल पे डेप्रिसिएशन नहीं लगता। गुडविल पे जो चीज लगती है जिससे गुडविल की वैल्यू कम होती है उसको बोलते हैं अमोर्टाइजेशन। गुडविल की वैल्यू में कमी होना क्या बोलते हैं? अमोर्टाइजेशन। फिक्स एसेट पे कम होता है तो उसको डेप्रिसिएशन बोलते हैं। वेस्टिंग एसेट जो माइंस, ऑयल वेल, उन पे कमी आती है तो उसको डिप्लीशन बोलते हैं। और अगर इनटेंजिबल एसेट में कोई कमी आती है तो उसको बोलते हैं अमोर्टाइजेशन। नेचर ऑफ गुडविल पता हो गया बेटा। Good nature of goodwill intangible है। इंटेंजिबल का मतलब क्या होता है? ना तो हम देख सकते हैं ना ही हम छू सकते हैं, इसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है। उसके बाद आता है बेटा फैक्टर कौन कौन से इफेक्ट करते हैं बेटा। देखिए बेटा, अगर आपका business centre of the city में है तो आपका नाम क्या होगा? अच्छा होगा। तो लोकेशन आपकी बिजनेस को इफेक्ट करती है। उसके बाद आता है अगर बिजनेस को चलाने वाले मैनेजमेंट जो है वो एक्सपर्ट है, अच्छा काम कर रही है, तो गुडविल ज़्यादा अच्छी होगी बेटा। लॉन्गेविटी ऑफ द बिजनेस, मेरे बिजनेस को 25 साल हो चुके हैं, आपका बिजनेस अभी start हुआ है, तो गुडविल क्या होगी मेरी? अच्छी होगी। नेचर ऑफ गुड्स, अगर डेली नेचर गुड्स है, एक बेटा चीनी लेने आप डेली दुकान पे जा रहे हो, दुकान का नाम आपके सामने डेली आ रहा है, आप tution पढ़ने यहाँ पर डेली आ रहे हो, great geniuses का नाम आपके सामने डेली आ रहा है, तो आपसे जैसे ही कोई पूछेगा सर tution कहाँ रखूँ, आपके नाम में आएगा, आपके माइंड में आएगा great geniuses में रख लो सर। अभी मैं आपसे पूछता हूँ मुझे एक फ्लावर का नाम बताइए, आप बोलोगे गुलाब, रोज। क्यों? क्योंकि रोज आपके सामने अक्सर आ जाता है, रोज रोज आपके सामने अक्सर आ जाता है, नहीं रोज रोज आपके सामने आ, आ जाता है, मतलब फ्लावर है जो रोज आपके सामने आ जाता है, डेली आपके सामने आ जाता है, है ना। तो रोज रोज आ जाता है बेटा, इसलिए आपको रोज ही याद रहता है, फ्लावर रोज याद रहता है, ठीक है ना। तो आपको रोज रोज याद रहता है क्योंकि आप उसको डेली देखते हो बेटा। ऐसे ही आप अगर जिस डेली का नेचर गुड्स का बिजनेस है वो उससे भी डिपेंड करता है गुडविल का। पोजेशन ऑफ लाइसेंस, एक दो नंबरी का काम कर रहा है बंदा, एक लाइसेंस लेके काम कर रहा है। एक दो नंबरी का कट्टा रखा हुआ हमने बेटा यूपी से लाकर, वो क्या होगा, वो अच्छा थोड़ा होगा बेटा। एक हमने पिस्टल रखी है लाइसेंस बनवाकर, उसमें क्या होगा, वैल्यू बनती है, है ना। तो देखो बेटा, मेरा ये इसको प्रमोट करना मेरा वो नहीं है, जस्ट एन एग्जाम्पल इसको लिया है मैंने। पोजेशन ऑफ लाइसेंस, जिस अब देखिए बेटा, जिस जगह पर हम मान लीजिए कुछ कुछ खरीदने जा रहे हैं वो लाइसेंस वाली जगह है या लाइसेंस्ड वहां पर प्रोडक्ट मिलेगा या उनके पास लाइसेंस है, तो हम उन पर ट्रस्ट ज़्यादा करेंगे बेटा। जिनके पास ऑथराइज्ड डीलरशिप है सैमसंग की, तो हम वहीं से लेंगे बेटा, है ना। तो इस प्रकार से उनकी गुडविल ज़्यादा होती है। मोनोपोलिस्टिक राइट क्या होते हैं, मान लीजिए मैं वही चीज़ मैं ही सिर्फ बेचता हूँ तो मेरे गुडविल अच्छी होगी बेटा। रिस्क इन्वॉल्व, जिसमें ज़्यादा रिस्क रहता है उनकी गुडविल नहीं होती। किसी का सट्टे का काम है, किसी का दो नंबर का काम है, किसी का मैचों का काम है बेटा, मैं उस, उस चीज़ से नहीं, इंसान सभी अच्छे होते हैं बेटा, हर किसी का अपना पेशा है, हर किसी का अपना प्रोफेशन है, हर कोई अपने पेट के लिए काम कर रहा है बेटा। गलतियाँ सही क्या होते हैं भगवान की, भगवान जानता है बेटा, हम नहीं जज कर सकते किसी को, अच्छा या बुरा वो डिसाइड करेंगे। हम कौन होते हैं डिसाइड करने वाले, हम में कितनी अच्छाइयाँ हैं, है ना, हम भी बुरे इंसान हैं, हमें भी बुराइयां हैं, बट हमें इतना अधिकार नहीं दिया भगवान ने कि हम दूसरों को जज, जज करें कि वो ये काम कर रहा है इसलिए वो बुरा है। नहीं बेटा, बुरा काम करने वाले लोग बहुत अच्छे होते हैं बेटा कई बार, है ना। चलो देखिए, तो रिस्क इन्वॉल्व होता है उसमें गुडविल कम होती है, जिसमें रिस्क कम रहता है उसमें गुडविल अच्छी रहती है। अच्छा, जैसे टीचिंग है बेटा, टीचिंग में रिस्क क्या रहता है, कम रहता है, जो प्रॉफिट है वो भी कम होंगे ऑफकोर्स बेटा, तो बट गुडविल अच्छी होती है। सर जी सर जी कहते हैं सभी, नमस्कार करते हैं, पैर छूते हैं बेटा, तो ना ये रेपुटेशन होती है। ट्रेंड ऑफ प्रॉफिट, तो बिजनेस का प्रॉफिट अगर बढ़ते स्तर पर है तो गुडविल क्या होगी, अच्छी होगी। फ्यूचर कंपटीशन अगर आपको मिल रहा है, फ्यूचर कंपटीशन मिलता है आपको, तो उससे गुडविल कम होने की संभावनाएं हो जाती हैं। कैपिटल रिक्वायर्ड, जितना कैपिटल है कैपिटल भी डिपेंड करती है गुडविल को, अदर फैक्टर है बेटा। Good industrial relation, favourable government regulation, stable political condition, ये सारा आ जाता है बेटा। अब गुडविल दो टाइप की होती है। परचेज गुडविल, जिस गुडविल को मैंने खरीदा हो, मैं किसी का नाम खरीद लूं बेटा, उसको अपनी शॉप के बाहर लगा दूं, वो क्या है, परचेज गुडविल है। उसके लिए मैंने क्या किया है, पे किया है। उसके लिए मैंने क्या किया है, पे किया है। जब पे किया है तो मैं क्या करूंगा, उसको रिकॉर्ड करूंगा। अगर मैंने पे किया तो उसको रिकॉर्ड करूंगा। Self generated goodwill, inherent goodwill क्या होती है, जिसको मैंने खुद बनाया है, उसके लिए मैंने किसी को पे नहीं किया, पे नहीं किया तो मैं रिकॉर्ड भी नहीं करूंगा। ठीक है बेटा, दो टाइप गुडविल होती है। मेथड क्या होते हैं गुडविल के? गुडविल तीन मेथड से निकाली जाती है, average profit method, super profit method, average profit method, super profit method और कैपिटलाइजेशन मेथड। एवरेज प्रॉफिट की बात करते हैं बेटा, देखिए बेटा सिंपल सी बात है, आप मैच देखते हैं, क्रिकेट देखते हैं, क्रिकेट में बड़ा अच्छा देखते हैं बेटा, क्रिकेट में क्या होता है, लास्ट में ना एवरेज आती है, पांच, पांच रन पर ओवर एवरेज आई है, पांच रन पर ओवर। इसका मतलब क्या है, पचास ओवर का मैच था, ट्वेंटी ट्वेंटी मैच था, बीस ओवर का मैच था, जिसमें हर एक ओवर में एवरेज जो आई है पांच की आई है, इट मीन्स हंड्रेड स्कोर किया है। तो मतलब हर एक ओवर में, अब ऐसा नहीं होता कि हर एक ओवर में पांच रन ही मारे जाते हैं, किसी में दो आए होंगे, किसी में बारह आए होंगे, किसी में दस आए होंगे, उन्होंने एवरेज निकाल लिया। ऐसे ही हम क्या करते हैं, कई बार प्रॉफिट कम आता है, कई बार प्रॉफिट ज़्यादा आ जाता है, कई बार लॉस हो जाता है। बिजनेस में प्रॉफिट का आना जाना लगा रहता है। पैसा तो बेटा हाथों की मैल होती है, जैसा कि आपको पता ही है। तो क्या करेंगे बेटा हम, हम अब जैसे हमारी से इनकम पूछें बेटा, हमें क्या होता है बेटा, पूरे साल की अगर इनकम बताएं, एवरेज निकाल के बताएं पूरे साल की, तब अच्छी इनकम बता पाते हैं। अदरवाइज क्या होता है, मान लीजिए हमारा कोचिंग बिजनेस है, एक महीने में बेटा चार बच्चे हैं, दूसरे महीने में आठ हो गए, तीसरे महीने में सौ हो गए, इस प्रकार से बेटा लास्ट में पता लगेगा ना एवरेज कितनी बड़ी है बेटा मंथ की। तो क्या करते हैं बेटा, हम अपना प्रॉफिट टोटल कर लेते हैं, टोटल प्रॉफिट को डिवाइड कर लेंगे नंबर ऑफ ईयर से, टोटल प्रॉफिट को डिवाइड कर लेंगे आपका बेटा नंबर ऑफ ईयर से, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा। बड़ा सिंपल और बड़ा वाइडली फॉलोड मेथड है जिसको जब से ज़्यादा यूज़ किया जाता है बेटा। अब इससे क्या आ गया, एवरेज आ गया। एवरेज को क्या करेंगे, एवरेज प्रॉफिट को जितने साल के लिए आप उसको परचेज कर रहे हैं, number of year purchase, number of year purchase से क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे और क्या आ जाएगा हमारा वैल्यू ऑफ गुडविल आ जाएगा बेटा। ठीक है, पहले एवरेज प्रॉफिट निकालना है, अगर प्रॉफिट में किसी साल लॉस आता है तो वो माइनस कर देंगे, अगर प्रॉफिट आया तो क्या करेंगे, ऐड करेंगे। <clears throat> अब इसमें कोई चीज़ आपको ध्यान रखनी है, क्या चीज़ बेटा, एबनॉर्मल इनकम का ध्यान रखना है। एबनॉर्मल इनकम क्या होती है, आपको स्पेकुलेशन से इनकम आ गया, स्पेकुलेशन क्या होता है, सट्टेबाजी से इनकम आ गया, तो वो इनकम बिजनेस का नहीं होता, आपको क्या करना है, माइनस करना है। ठीक है, माइनस करेंगे। और इसके अलावा बेटा अगर आपको आपने शेयर मार्केट में पैसा लगा रखा है, जैसा कि थोड़ा थोड़ा कई बार हम भी लगा देते हैं, तो उससे क्या आएगा, interest on investment. Interest on investment भी क्या करेंगे हम बेटा, लेस करेंगे, क्योंकि वो हमारा एबनॉर्मल प्रॉफिट है। ऐसे ही अगर एबनॉर्मल लॉस हो जाता है, जैसे कि बेटा लॉस बाय फायर, बिजनेस में आग लग गया, आग लग जाना, या फिर थेफ्ट हो जाता है, चोरी हो जाना, किसी को वॉलंटरी रिटायरमेंट पे करना, कुछ भी ऐसा खर्चा जो रेगुलर वे में नहीं होता है वो एबनॉर्मल लॉस है, रेगुलर वे में नहीं होता है, तो उसको हम क्या करेंगे, उसको भी हम बिजनेस में ऐड कर देंगे, शुड बी एडेड बैक, उनको ऐड करेंगे बेटा। एबनॉर्मल लॉस को क्या करते हैं, माइनस करते हैं, क्योंकि वो बेटा देखो, देखो मैं आपका बिजनेस खरीद रहा हूँ, अगर आपको सट्टेबाजी से इनकम आती है, जैसे मान लीजिए आप मेरा बिजनेस खरीद रहे हो, आपने पूछा सर प्रॉफिट बताइए कितना है, मैंने कहा चार लाख रुपये प्रॉफिट है। सर चार लाख रुपये प्रॉफिट, मैंने कहा बताइए, हाँ जी सर चार लाख प्रॉफिट। मैंने कहा देखो मेरे बिजनेस से तो कमाता हूँ मैं पचास हज़ार रुपये, साढ़े तीन लाख रुपये मैं शेयर मार्केट से कमाता हूँ। सर साढ़े तीन लाख रुपए शेयर मार्केट से कमाते हो, मैं तो आपका बिजनेस खरीद रहा हूं, मैं तो आपकी स्किल्स तो नहीं खरीद रहा ना। आप शेयर मार्केट में काम करते हो, अच्छी बात है, आपको आता है, आप कर लेते हो, तो मैं आपकी स्किल नहीं खरीद रहा, मैं तो सिर्फ आपका बिजनेस खरीद रहा हूं। तो बेटा सर मुझे क्या कीजिए, जो आपने साढ़े तीन लाख रुपए का शेयर मार्केट का प्रॉफिट जोड़ा है ना, इसको माइनस कीजिए। मैंने कहा ठीक है बेटा, बात तो आपने बिल्कुल सही कही, आप तो मेरा बिजनेस खरीद रहे हो, मेरी स्किल्स थोड़ा खरीद रहे हो, आप थोड़ा करोगे शेयर मार्केट का काम, तो मैं उसको क्या करूंगा, माइनस करूंगा। जो प्रॉफिट आपने ऐड करके बताया था मैं उसको क्या करता हूं, माइनस करता हूं। ऐसे ही जो लॉस हो चुका है बेटा वो एबनॉर्मल लॉस था, आपने पहले माइनस किया हुआ है, मैं दोबारा क्या कर दूंगा, ऐड कर दूंगा बेटा। ठीक है, ये बेटा करेंगे। उसके बाद आया था क्वेश्चन बेटा, उसके बाद आया था क्वेश्चन। अभी क्वेश्चन करते हैं, आसान सा क्वेश्चन है, सिंपल एक क्वेश्चन करेंगे बेटा। ठीक है, तो जैसे कि बेटा देखिए ये हमारा क्या है, एवरेज प्रॉफिट का क्वेश्चन है।
एक जनवरी सोलह, एक जनवरी सोलह पहले बताइए किस साल में आएगा। एक लाख, एक जनवरी सोलह, एक जनवरी सोलह आएगा यहाँ पर। पंद्रह से सोलह, पंद्रह सोलह वाला साल का मतलब क्या होता है, एक अप्रैल पंद्रह से इकतीस मार्च सोलह, एक अप्रैल पंद्रह से इकतीस मार्च सोलह, ठीक है बेटा। तो इकतीस मार्च सोलह, तो जनवरी तो इसी के बीच आया ना, जनवरी वाला प्रॉफिट ये है। इस साल क्या हुआ, तीन लाख रुपए का, एक जनवरी को तीन लाख रुपए का क्या हुआ, माल जल गया, माल चोरी हो गया, जला है, जला है, फायर ब्रेकआउट हुआ है। तो क्या हुआ, उस पर सत्तर हजार का बीमा मिल गया, तो तीन लाख का माल जला, सत्तर हजार का बीमा मिल गया, it means क्या है, दो लाख तीस हजार का लॉस हो गया। ये कौन सा लॉस है बेटा, तीन लाख में सत्तर तो मिल ही गया ना आपको, दो लाख तीस हजार का लॉस हो गया, तो तीन लाख में सत्तर मिल गया, दो तीस का लॉस है। क्या करेंगे बेटा, क्या करेंगे बेटा, लॉस है तो क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ये लॉस है, एबनॉर्मल लॉस है, बार बार नहीं होता है बेटा, ये एबनॉर्मल लॉस है, हम ऐड कर देंगे। दो लाख तीस में साठ हजार माइनस कम करेंगे तो दो तीस में साठ माइनस करेंगे, एक लाख सत्तर हजार रुपये प्रॉफिट बचेगा बेटा आपका। उसके बाद क्या है, सत्रह से अठारह में ढाई लाख रुपए, सोलह से सतारह में डेढ़ लाख रुपए। क्या हुआ, during the year ended March thirty first March eighteen, जो साल एटीन को खत्म हो रहा है, the firm receive an unexpected tax refund of eighty thousand. Firm को अनएक्सपेक्टेड था कि टैक्स से अस्सी हजार रुपये वापसी आ जाएंगे, तो ये बेटा आपका क्या है, एबनॉर्मल गेन है। क्या करेंगे बेटा, इकतीस मार्च अठारह वाले की बात कर रहे हैं तो इसमें अस्सी हजार रुपये क्या कर देंगे, लेस कर देंगे बेटा। तो ढाई लाख में माइनस करेंगे तो कितना आएगा, एक लाख सत्तर हजार रुपये। ठीक है बेटा, अभी हमारे पास पाँच साल हो गए हैं, पाँच साल को ऐड करेंगे, पाँच से डिवाइड करेंगे, जैसा कि एवरेज निकालते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांचों को ऐड करेंगे, पांच से डिवाइड करेंगे, एवरेज आ जाएगा, उसको तीन से गुना करेंगे, हमारी गुडविल आ जाएगी बेटा। मेन तो कंसेप्ट ये है, ये समझना है कि हमें को प्रॉफिट्स को करेक्ट कैसे करना है। ठीक है बेटा, चार लाख और पांच लाख नौ लाख, नौ लाख और एक दस लाख, दस लाख और दो लाख बारह लाख, बारह लाख और एक चालीस, तेरह लाख चालीस हजार। डिवाइड बाय कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। उसके बाद जो आंसर आएगा उसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगी, गुडविल आ जाएगी बेटा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन का एक कंसेप्ट बताता हूं बेटा आपको मैं। क्या होता है, दो प्रकार के एक्सपेंडिचर होते हैं बेटा, एक होते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्वेश्चन नहीं करेंगे हम, कंसेप्ट करेंगे। एक क्वेश्चन करवाने से बेटा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है आपको, ना मुझे फर्क पड़ने वाला है, बट बेटा मैं क्वेश्चन करवा के, मैं फ्री में अनाज बांट के बेटा आपको सरकार की तरह मैं वो नहीं करना चाहता बेटा, पीडीपी पीडीएस सिस्टम के नाम पे राशन बांट दिया और हमें क्या कर दिया बेटा, काम ना करने के मजबूर कर दिया। नहीं बेटा, हम आपको काबिल बनाएंगे, हमारा काम है आपको काबिल बनाना। हमारा काम आपको एक क्वेश्चन रटवा कर बेटा आपका फ्यूचर में आपको खराब करना नहीं है, आपको कंसेप्ट समझाकर आपको इस काबिल बनाएंगे बेटा। आपके सामने 10 क्वेश्चन आ जाएं, आप 10 में से 9.9 क्वेश्चन सोल्व कर पाओ, मतलब पूरे क्वेश्चन सोल्व कर पाओ, ठीक है बेटा। तो एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर, एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। नहीं पता है तो बता देता हूं बेटा। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, जब कोई आप एसेट परचेज करते हो, तो जब कोई आप ऐसा खर्चा करते हो जो आपका लंबे समय तक चलेगा, उसे एसेट में रिकॉर्ड करते हैं। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, जिसे आप पी एंड एल की डेबिट साइड में रिकॉर्ड करते हो, एक खर्चा मानकर। अब देखो क्या हुआ, आपने एक मोटर बाइक खरीदी, मान लीजिए मोटर बाइक आपने डेबिट कर दी ट्रैवलिंग एक्सपेंस में। अब मोटर बाइक इन दोनों में से क्या होनी चाहिए, मोटर बाइक इन दोनों में से क्या होनी चाहिए? मोटर बाइक सर एसेट होनी चाहिए, एसेट में रिकॉर्ड होनी चाहिए। आपने उसको गलती से क्या मान लिया, ट्रैवलिंग एक्सपेंस। ट्रैवलिंग एक्सपेंस मान के आपने उसको डेबिट कर दिया, it means आपने उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मान लिया और खर्चे में प्रॉफिट में से माइनस कर दिया। आपने प्रॉफिट में से क्या कर दिया, ट्रैवलिंग एक्सपेंस माइनस कर दिया। ओके, अब क्या करना है, मेरा काम है सही करना, मेरा काम है सही समझाना। तो क्या करेंगे बेटा, आपने गलती से प्रॉफिट में से माइनस करा था ना, मैं क्या करूंगा बेटा, प्रॉफिट में क्या कर दूंगा, ऐड कर दूंगा। 1 अप्रैल 21 यहां आएगा, 1 अप्रैल 21। मैं क्या करूंगा बेटा, मैंने ऐड कर दूंगा बेटा, मैंने आपने माइनस किया था, मैं ऐड कर दूंगा। मैंने गलती से ट्रैवलिंग एक्सपेंस प्रॉफिट में से माइनस कर दिया था, मैंने प्रॉफिट में दोबारा ऐड कर दिया। ओके, अब ऐड करना सोल्यूशन नहीं है, आपने गलती को सही कर लिया, बट बताइए तो सर आएगा कहां पर बेटा, ये जाएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर में, एसेट में। तो मोटर कार को कहां लिखना पड़ेगा, एसेट में लिखना पड़ेगा। यहां से निकाल के एसेट में लिखना है। पहले यहां से निकाला, निकालेंगे कैसे, आपने देखो अकाउंटिंग में डेबिट क्रेडिट दो ही चीजें होती हैं बेटा। अगर आपने गलती से माइनस किया था, हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, एक गलती ठीक हो गई। दूसरा, अब लिखना कहां पर है, एसेट में लिखना है 50,000 रुपए। अब एसेट में लिखेंगे तो एसेट पर क्या लगेगा, डेप्रिसिएशन। तो डेप्रिसिएशन तो जेन्युइन बनता है। डेप्रिसिएशन कितना है बेटा, 20% है डेप्रिसिएशन। स्टार्टिंग में खरीदा 1 अप्रैल से, डेट का ध्यान रखना है बेटा, 1 अप्रैल से खरीदा, 20% डेप्रिसिएशन है। तो क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन तो बनता है 50,000 का 20% बना 10,000 पे डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे। देखो जो खर्चा माइनस होना चाहिए वो तो माइनस किया है मैंने, जो नहीं होना चाहिए उसको मैंने दोबारा ऐड बैक कर दिया। तो डेप्रिसिएशन तो एक, एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो कि चार्ज होना चाहिए प्रॉफिट के अगेंस्ट। तो प्रॉफिट के अगेंस्ट पहले मुझे एसेट गलत लिख रखी थी, अब मैंने उसको एसेट में लिखा, एसेट में लिखकर मैंने उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज किया, तो 50 ऐड करेंगे, 10 माइनस करेंगे तो लॉस है बेटा 70 लॉस, 10 80, 80 में से 50 गया, 30,000 रुपये का लॉस आ जाएगा। ठीक है बेटा, 30,000 रुपये का क्या आ जाएगा, लॉस आ जाएगा। ठीक है, बस ये बेटा। उसके बाद एनुअल इंश्योरेंस प्रीमियम, बेटा इंश्योरेंस प्रीमियम की एक बात बता दूं बेटा, अगर आपको पार्टनर का रेम्यूनरेशन दिया होता है, अगर पार्टनर का रेम्यूनरेशन, रेम्यूनरेशन क्या होता है, पार्टनर की सैलरी टाइप होता है, पार्टनर को काम करने के मेहताना मिलता है। अगर पार्टनर का रेम्यूनरेशन दिया है या फिर इंश्योरेंस प्रीमियम है जो आप आपके प्रॉफिट में से माइनस हो जाता है, तो आपको क्या करना है बेटा, आपको दोनों को एवरेज के बाद माइनस कर देना। एवरेज के बाद इंश्योरेंस प्रीमियम भी और रेम्यूनरेशन भी, रेम्यूनरेशन भी आप बाद में माइनस करना और इंश्योरेंस प्रीमियम भी एवरेज निकालने के बाद माइनस कर देना बेटा। ठीक है बेटा, ये ध्यान रखना है बेटा, इंश्योरेंस और रेम्यूनरेशन दोनों बेटा। सर क्यों ऐसा क्यों? देखो बेटा, इंश्योरेंस प्रीमियम अगले साल से आप नेक्स्ट ईयर में करवाते हो या करवाओगे तो आपके प्रॉफिट में से तो माइनस होगा ना। देखो मैं आपका बिजनेस खरीद रहा हूँ, बिजनेस का प्रॉफिट है बीस हजार, उसमें से अगर पांच हजार रुपये बीमे के चले जाएंगे तो वो तो माइनस करने पड़ेंगे ना। तो इसलिए बेटा उसको हम क्या करते हैं, सारे सालों में माइनस करने की बजाय हम एवरेज में से माइनस कर देते हैं बेटा। ठीक है, तो उस इस क्वेश्चन में जिस पर्टिकुलर ईयर का पे लिखा है तो ओके, अदरवाइज सारों में से माइनस कर देंगे। अब आता है वेटेज एवरेज प्रॉफिट। कई बार क्या होता है, अगर आपके प्रॉफिट लगातार बढ़ रहे हैं तो हम क्या करते हैं, एक मेथड यूज कर सकते हैं, weightage average method. Weightage average method लगा सकते हैं। तो देखिए जैसे बेटा एक साल का प्रॉफिट है यहाँ पर था तो उसको करेंगे एक से मल्टीप्लाई, दूसरे साल का प्रॉफिट है यहाँ था उसको करेंगे दो से मल्टीप्लाई, जितना बड़ा प्रॉफिट उसको उतने बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करते रहेंगे, तो एक दो तीन। ठीक है बेटा, तो ऐसे कैसे निकालते हैं क्वेश्चन आपको बताता हूँ। जैसे मैं तो यहाँ पर करके दिखाता हूँ बेटा। जैसे देखिए दस हजार रुपये प्रॉफिट है, बीस हजार रुपये प्रॉफिट है, तीस हजार रुपये प्रॉफिट है, तीनों को वेट देंगे, नंबर एक को एक वेट, दो को दो वेट, तीन को तीन वेट। प्रोडक्ट करेंगे इनका ten thousand into ten thousand, twenty into two forty thousand, thirty into three ninety thousand, ninety forty one thirty one forty thousand. तो क्या करेंगे, total of product of profit कितना हुआ one forty divide by total of weight, weight कितना हुआ three two five and six, six से डिवाइड कर देंगे। ऐसे करके वेटेज प्रॉफिट निकालते हैं बेटा। वेटेज प्रॉफिट कब लगेगा, या तो लगातार लॉस हो रहे हों या लगातार प्रॉफिट हो रहे हों। अगला मेथड आता है सुपर प्रॉफिट मेथड। सुपरमैन के बारे में सुना होगा आपने, सुपरमैन, सुपरमैन क्या होता है? एक होता है मैन, एक होता है सुपरमैन। सर दोनों में फर्क क्या है? ऐसे मत कहने लग जाएगा बेटा उसने रेड कलर का ऊपर पहन रखा होता है और पीछे रेड कलर की पावर लगा रखी होती है, उसका मतलब ये नहीं है। सुपरमैन उसका नाम इसलिए है क्योंकि उसके पास नॉर्मल ह्यूमन बीइंग से ज़्यादा पावर है, ज़्यादा है वो, उसके पास ज़्यादा शक्तियां हैं। तो बेटा ऐसे ही सुपर प्रॉफिट होता है। प्रॉफिट क्या होता है? दुबला पतला सा प्रॉफिट होता है। और सुपर प्रॉफिट क्या होता है? बोल भर भरकम बेटा बॉडी वाली होती है। तो सुपर प्रॉफिट का मतलब है अच्छा प्रॉफिट, ज़्यादा प्रॉफिट। तो ज़्यादा प्रॉफिट कैसे निकलेगा? देखिए बेटा, जो आप लोग कमा रहे हैं उसको बोलेंगे एवरेज प्रॉफिट, जो नॉर्मल लोग कमा रहे हैं एवरेज माइनस में नॉर्मल करेंगे तो क्या आएगा? सुपर। सिंपल सी बात है। एवरेज प्रॉफिट जो आप लोग कमा रहे हो, नॉर्मल प्रॉफिट जो दुनिया कमा रही है, मतलब एक लाख रुपए आपने लगाया, एक लाख रुपए मैंने लगाया, मेरा गुडविल नहीं है, आपका गुडविल है। आप क्या कर रहे हो, आप बेटा अपने नाम की वजह से उस एक लाख रुपए से बीस हजार कमा रहे हो, मैं उस एक लाख रुपए से दस हजार कमा रहा हूं। तो एक लाख माइनस दस, आप बीस कमा रहे हो, बीस आप कमा रहे हो, दस मैं कमा रहा हूं, बीस माइनस दस, आप मुझसे ज्यादा कितना कमा रहे हो, सुपर कितना कमा रहे हो, दस हजार रुपए। तो एवरेज प्रॉफिट जो आपका है उसमें से नॉर्मल प्रॉफिट जो लोग कमा रहे हैं अगर माइनस करते हो तो आपको पता लगेगा कि आप सुपर क्या कमा रहे हो। अब नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकलता है, एवरेज तो निकालना आता है सबको। एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, total profit divide by number of year, ये एवरेज होता है। नॉर्मल का फॉर्मूला होता है कैपिटल इन्वेस्टेड, जितना बिजनेस में आपने पैसा लगाया into normal rate of return, जो मार्केट में रेट ऑफ रिटर्न चल रही है कि मार्केट में लोग इतना पैसा लगाते हैं उससे कितना कमाते हैं, वो मार्केट की रेट ऑफ रिटर्न है, डिवाइड बाय हंड्रेड। ठीक है, तो सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है एवरेज माइनस में नॉर्मल, और सुपर आने के बाद उसको नंबर ऑफ ईयर परचेज से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या आ जाएगी, गुडविल आ जाएगी। क्या आ जाएगी, गुडविल आ जाएगी। तो गुडविल का फॉर्मूला होता है super profit into number of year purchase. अब जैसे क्वेश्चन है, सात साल दे रखे हैं, क्या करेंगे, सातों को टोटल कर लेंगे, क्या आ जाएगा, एवरेज प्रॉफिट। यहां से क्या आ जाएगा, एवरेज प्रॉफिट। कैसे निकालेंगे, सबका टोटल करेंगे, डिवाइड बाय सेवन करेंगे, एवरेज आ जाएगा। उसके बाद हम क्या करते हैं, अगर कैपिटल इन्वेस्टेड दे रखा है, नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, capital invested into rate of return divide by hundred, क्या आ जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट आ जाएगा एक लाख बीस हजार। मान लीजिए इसका सातों को ये लॉस वाला है, लॉस वाला माइनस करेंगे, बाकी सारे टोटल करेंगे, एक ये भी लॉस है, दो लॉस माइनस करेंगे, बाकी सब टोटल करेंगे। टोटल करने के बाद अगर डेढ़ लाख रुपए आ गया तो डेढ़ लाख रुपए हुआ एवरेज प्रॉफिट, एक बेस हुआ नॉर्मल प्रॉफिट। एवरेज में से नॉर्मल माइनस किया तो आप एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हो, तीस हजार। तीस हजार कमा रहे हो, कितने ईयर परचेज की गुडविल है, टू ईयर परचेज की। तो सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या है, super into number of year purchase, क्या आ जाएगा, गुडविल आ जाएगी। ठीक है बेटा। उसके बाद आता है बेटा हमारा average profit, capitalisation profit. Capitalisation दो तरीके से करते हैं, एक करते हैं कैपिटलाइजेशन बाय एवरेज और एक करते हैं capitalisation of the by super. तो कैपिटलाइजेशन एवरेज से जो करते हैं उसमें फॉर्मूला क्या होता है, उसमें पहले देखिए बेटा क्या होता है, मैं आपको एक कंसेप्ट बताता हूं, सिंपल सा समझिएगा। देखो मैंने जो प्रॉफिट कमा रहा हूं, मैं मैं बीस हजार रुपये कमा रहा हूं, मार्केट रेट है दस परसेंट, मार्केट की जो रेट है दस परसेंट। अगर मार्केट में किसी को बीस हजार कमाना हो तो कितना रुपया लगाना पड़ेगा, सर लगाना पड़ेगा दो लाख रुपए, क्योंकि दो लाख का दस परसेंट बीस हजार होता है। मार्केट में किसी को दस, दो लाख बीस हजार कमाना हो तो दो लाख रुपए लगाना पड़ेगा, बट मैं एक लाख लगाकर क्या कर रहा हूं, बीस हजार रुपए कमा रहा हूं, तो मैं ज्यादा कमा रहा हूं। यही मेरी गुडविल की वैल्यू है, यही मेरी गुडविल की वैल्यू। तो पहले क्या करते हैं, पहले हम ये निकालते हैं कि जितना प्रॉफिट आप कमा रहे हो, जैसे कि बीस हजार रुपये आप प्रॉफिट कमा रहे हो, बीस हजार कमाने के लिए आपको कितना रेट ऑफ रिटर्न, कितना पैसा लगाना पड़ेगा, दस परसेंट के हिसाब से आपको लगाना पड़ेगा दो लाख रुपए। ये आ गया आपका कैपिटलाइज्ड वैल्यू, ये आ गई आपकी कैपिटलाइज्ड वैल्यू। कैसे निकालेंगे? Average profit into hundred by rate, average profit into hundred by rate. तो बीस हजार इंटू हंड्रेड बाय रेट करेंगे, दो लाख रुपए आ गया। अब गुडविल कैसे निकलती है, उसके बाद क्या निकलते हैं, एक्चुअल आपने कैपिटल कितना लगाया है। एक्चुअल कैपिटल निकालने के हमारे पास दो फॉर्मूले हैं, अगर ना दिया हो तो। एक्चुअली कैपिटल कितना लगाया है, एसेट माइनस लायबिलिटी कर दीजिए, एसेट माइनस लायबिलिटी कर दीजिए, क्या है, कैपिटल आ जाएगा। अगर एसेट या लायबिलिटी में से एक चीज नहीं है, या फिर आपको नेटवर्थ दिया है, उसका मतलब ही कैपिटल होता है, ठीक है। या फिर आपको ऑलरेडी कैपिटल दे रखी है, कैपिटल लिखिए, प्लस में अगर उसके करंट अकाउंट दे रखे हैं तो वो लिखिए, प्लस में कोई रिजर्व दे रखा है तो वो लिखिए, अगर लॉस दे रखा है तो पी एंड एल का डेबिट बैलेंस वो माइनस कर देंगे बेटा। तो इस प्रकार से हम कैपिटल निकाल लेंगे। हमने कैपिटल निकाल लिया, कैपिटल हमारी एक्चुअल में आया, हमारा जो कैपिटलाइज्ड वैल्यू है बीस हजार रुपये कमाने के लिए दो लाख लगाना पड़ता है। मैंने कहा जी मैंने तो एक लाख लगा रखा है, तो प्रॉफिट कमा रहा हूं दो लाख वाला, लगाया हुआ है एक लाख, जो एक लाख रुपया जो डिफरेंस है वही मेरी क्या है, गुडविल है। तो गुडविल निकालने का फॉर्मूला क्या हुआ, capitalised value minus actual capital, capitalised value minus actual capital, that's all, that's all. Easy है बेटा, बहुत बहुत आसान है। चलिए आगे चलते हैं। अब बेटा आपको एक चीज बताने वाला हूं मैं, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करते हैं गुडविल का, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट गुडविल का कैसे करते हैं। तो देखिए बेटा सिंपल सा इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले गुडविल निकालनी है, आपको गुडविल निकालनी है। और अकाउंटिंग ट्रीटमेंट गुडविल का कैसे करेंगे बेटा, देखो गुडविल को भी सेटिंग करनी पड़ेगी ना, तो जितना कोई गेन कर रहा है, जितना कोई सेक्रीफाइस कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग गुडविल की वैल्यू भी थोड़ी बहुत हल्की फुल्की चेंज हो जाएगी। देखो बेटा जो गेन कर रहा है, जो गेन कर रहा है वो क्या करेगा, अपने कैपिटल में से पैसा निकाल के देगा। जो गेन कर रहा है, जिसको रेशो ज़्यादा मिला है, तो जिसको रेशो ज़्यादा मिला है वो गुडविल का पैसा देगा। किसको देगा, जि-, जिनको कम मिला है, ठीक है ना बेटा। तो जो गेन किया है जिस बंदे ने वो डेबिट होगा, उसकी कैपिटल कम होगी, और जिसने सेक्रीफाइस किया है उसको पैसा मिलेगा, उसकी कैपिटल बढ़ेगी, ठीक है बेटा। तो क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, हम आ, सबसे पहले ओल्ड माइनस न्यू करेंगे। ओल्ड माइनस न्यू करते हैं, ए का करेंगे ओल्ड माइनस न्यू, कितना आएगा, old five by ten minus new nine by twenty.
Twenty, ten minus nine, one by twenty. ये क्या किया इसने? सेक्रीफाइस। बी, बी का कितना है? Four by ten minus six by twenty, twenty LCM, four to the eight minus six, two by twenty. क्या किया इसने? सेक्रीफाइस। यहां से देखिए बेटा। उसके बाद C, one by ten minus five by twenty, क्या किया? ट्वेंटी, ये कितना आया? Two minus five, three by twenty. ये क्या किया इसने? गेन किया। कैसे? टू माइनस फाइव गेन किया। तो गेन किया थ्री बाई ट्वेंटी, सिंपल सी बात है, जितना सेक्रीफाइस करोगे सब उतना ही तो गेन करोगे ना बेटा। तो गेन का वैल्यू सेक्रीफाइस के बराबर ही होगी बेटा। तो अब क्या करेंगे? गेन करने वाला डेबिट हो जाएगा, गेन करने वाला डेबिट हो जाएगा, सेक्रीफाइस करने वाला क्रेडिट हो जाएगा। तो गेन डेबिट करते हैं, जनरल एंट्री क्या होगी? सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट। इसको अपनी कैपिटल में से हिस्सा देना पड़ेगा क्योंकि ये गेन कर रहा है। सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट, और जिनको कुछ नहीं मिल रहा है वो क्या करेंगे? डेबिट करेंगे। A's capital account debit to B's capital account debit. Gain will be debit and sacrifice will be credit. ध्यान रखना बेटा, gain will be debit. Debit क्यों हो रहा है मैं बता रहा हूं, क्योंकि उसको रेशो ज्यादा मिल रहा है, ज्यादा मिल रहा है तो गुडविल का हिस्सा उसको देना पड़ेगा। किनको देना पड़ेगा? जिनको कम मिल रहा है। तो जब गुडविल में से अपनी पैसे में, अपनी कैपिटल में से हिस्सा निकाल के देगा, कैपिटल का बैलेंस होता है क्रेडिट, जब उसको कम करेंगे तो डेबिट हो जाएगी, ज्यादा आएगी तो क्रेडिट हो जाएगी। सी का पैसा जा रहा है, सी की डेबिट हो जाएगी, ए और बी को मिलेगा, ए और बी का क्रेडिट हो जाएगा। अमाउंट कितना आएगा वो देखिए बेटा, हमें गुडविल निकालनी है, कैसे निकालेंगे? साठ, चालीस, सौ, सौ और पचास, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख divide by three, fifty thousand, fifty thousand two year purchase है, कितना हो गया? एक लाख, एक लाख रुपए गुडविल आ गई। अब क्या करेंगे, एक लाख गुडविल कैसे निकालेंगे? पहले सी का पॉइंट, ए का पॉइंट निकालेंगे, ए का हिस्सा वन बाई ट्वेंटी कितना आ जाएगा? Five thousand, two by twenty ten thousand, three by twenty fifteen thousand. उस गुडविल का शेयर निकाल लिया, जितना जितना गेन किया मैं उतना ही हिस्सा दूंगा ना। अगर मैंने गेन ज़्यादा किया तो मैं ज़्यादा दूंगा, कम किया तो कम दूंगा। तो सी ने गेन किया है फिफ्टीन थाउजेंड का, उसमें से बेटा किन किन को मिलेगा? प-, दस हज़ार, पाँच हज़ार रुपये किन को दे रहे हैं? ए को, और दस हज़ार रुपये किसको दे रहे हैं? बी को। इस प्रकार से ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल में ऐसे जनरल एंट्री करते हैं। पहला स्टेप आता है ओल्ड माइनस न्यू करो, दूसरा स्टेप आता है गुडविल फाइंड आउट करो, तीसरा स्टेप आता है गुडविल में से जितने गेन किया है gain will be debit and sacrifice will be क्या हो जाएगा? क्रेडिट। ठीक है बेटा, गेन डेबिट कर देंगे, सेक्रीफाइस क्या कर देंगे? क्रेडिट कर देंगे। चलिए आगे बेटा, अब आता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, सॉरी ये देखिए बेटा, हमारे पास दो चीजें होती हैं। हमारे पास क्या होता है बेटा, हमारे पास एक प्रॉफिट होता है और एक लॉस होता है। प्रॉफिट जो होते हैं, प्रॉफिट का बैलेंस क्या होता है? प्रॉफिट का बैलेंस होता है क्रेडिट। ये एंट्री आप कभी नहीं भूलोगे, कभी नहीं भूलने वाले आप। प्रॉफिट का बैलेंस होता है क्रेडिट, लॉस का बैलेंस होता है डेबिट।
लॉस का बैलेंस होता है डेबिट। ठीक है बेटा, प्रॉफिट का बैलेंस होता है क्रेडिट और लॉस का बैलेंस होता है डेबिट। अब प्रॉफिट का बैलेंस क्रेडिट होता है और लॉस का बैलेंस डेबिट होता है। जब प्रॉफिट को बांटोगे तो मुझे एक बात बताओ, जब आपको प्रॉफिट मिलेगा तो आपकी कैपिटल क्या होगी, डेबिट या क्रेडिट? सर कैपिटल का बैलेंस होता है क्रेडिट। जब कैपिटल में पैसा और मिलेगा तो कैपिटल और हो जाएगी क्रेडिट, तो कैपिटल तो क्रेडिट होगी। जिस चीज को बांटते हैं अगर उसका बैलेंस क्रेडिट है, उसको उठा के बांटेंगे तो उसको डेबिट करना पड़ेगा। और अगर देखिए जैसे प्रॉफिट है, प्रॉफिट का बैलेंस क्रेडिट है, इसमें प्रॉफिट में क्या आ जाएगा, प्रॉफिट में आ जाते हैं रिजर्व आ जाते हैं सारे, प्रॉफिट एंड लॉस आ जाता है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व आ जाता है, जिसके पीछे रिजर्व और फंड लिखा है वो सारे के सारे हमारे प्रॉफिट्स का पार्ट हैं। तो प्रॉफिट प्रोविडेंट फंड को छोड़कर बेटा ऐसे नहीं बोलना सर ने सारे बोल दिए, प्रोविडेंट फंड है, एम्प्लॉय बेनिफिट रिलेटेड जो फंड है उनको छोड़कर जो भी रिजर्व एंड फंड है वो सारे हमारे प्रॉफिट हैं, उनका बैलेंस क्रेडिट होता है। जब भी आप इनको बांटोगे तो इनको क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। तो जैसे जनरल रिजर्व है तो जनरल रिजर्व को बांटना है तो जनरल रिजर्व का बैलेंस क्या होता है, क्रेडिट, तो उसको जब बांटेंगे तो क्या करना पड़ेगा, डेबिट। जिनको मिलेगा वो क्या हो जाएंगे, क्रेडिट। किस रेशो में, ओल्ड रेशो में। General reserve account debit to A to B to C. जब प्रॉफिट बांटेंगे तो प्रॉफिट जो है जिसको बांट रहे हो वो क्या हो जाएंगे, डेबिट हो जाएंगे, और जो जिसको मिलेगा वो क्रेडिट हो जाएगा। ऐसे ही अगर लॉस का बैलेंस होता है डेबिट, अब लॉस को खत्म करोगे डेबिट साइड से उठा के क्या करोगे, क्रेडिट में रखोगे, तो वो लॉस होना पड़ेगा, लॉस को लॉस होगा क्रेडिट, तो लॉस हो जाएगा क्रेडिट, और जो पार्टनर है उनको मिलेगा, उनको मिलेगा लॉस, उनकी कैपिटल हो जाएगी कम, तो उनकी कैपिटल हो जाएगी डेबिट। तो old partner capital account debit to profit and loss and to deferred revenue expenditure. तो देखिए बेटा रिजर्व का बैलेंस होता है क्रेडिट, जब बांटेंगे तो उनको करना पड़ेगा डेबिट, ठीक है बेटा, और पार्टनर होंगे क्रेडिट। ऐसे ही लॉस का बैलेंस होता है डेबिट, और जब उनको बांटेंगे, खत्म करेंगे, राइट ऑफ करेंगे, उनको होना पड़ेगा क्रेडिट और पार्टनर हो जाएंगे डेबिट। दो चीजें माइंड में याद रखनी है आपने। अब जैसे देखो बेटा ये है प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस है, तो एंट्री क्या होगी, profit and loss account debit to A to B to X to Y to Z. General reserve credit balance है, जनरल रिजर्व का बैलेंस एंट्री क्या होगी, general reserve account debit to A to B to C. Workman compensation reserve credit balance है, workman compensation reserve account debit to A to B to C. Advertisement suspense का डेबिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस है तो लॉस है, इसकी एंट्री क्या होगी, A B C to advertisement suspense. जो बैलेंस डेबिट है उसको क्रेडिट होना पड़ेगा और जिसका बैलेंस क्रेडिट है उसको क्या होना पड़ेगा, डेबिट होना पड़ेगा। आइए बेटा एक रिजर्व की बात करते हैं, एक रिजर्व की बात करते हैं। रिजर्व की बात करने के बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, इसमें बड़ा ज़्यादा हम अभी इतना ही करेंगे, कैपिटल अकाउंट और रिवैल्यूएशन का टॉपिक हम एडमिशन ऑफ पार्टनर में भी डिस्कस कर लेंगे। तो देखिए बेटा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व क्या होता है, सबसे पहले होता क्या है, वर्कमैन जो हमारे पास काम करते हैं, कंपनसेशन उनको हम देंगे। रिजर्व कहता है वर्कमैन के चोट लग जाए जिम्मेवारी हमारी होती है, हमारे लिए काम करते हैं वो, दिन रात पसीना बहाते हैं हमें बड़ा बनाने के लिए, हमें पावरफुल बनाने के लिए, तो हमारी जिम्मेवारी है बेटा उनके लिए क्या करना, हमें उनकी हेल्थ में, उनकी सेहत में उनके साथ देना। तो बेटा अगर कोई इंजरी हो जाती है तो उस उस टाइम हम पैसा कहाँ से लेके आएंगे? हमने गुल्लक बना ली जिसका नाम है वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। हम उसमें पैसा डालते हैं प्रॉफिट में से, और जब किसी मजदूर के चोट लगेगी तो उस प्रॉफिट में से पैसा निकालेंगे और उसको दे देंगे। अगर चोट नहीं लगती तो सारे का सारा प्रॉफिट हम बांट लेंगे, घर ले जाएंगे। तो देखो बेटा क्या है, सबसे पहले है अगर आपके पास वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पड़ा है पचास हजार, ठीक है बेटा, इसमें करते हैं <clears throat> workman compensation reserve पड़ा है साठ हजार, ओल्ड रेशो है three ratio two ratio one. तो देखो पहला केस है, if there is no information, अगर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है तो सारे का सारा रिजर्व आपका। Workman compensation reserve account debit to X to Y to Z, किस रेशो में? सिक्सटी थाउजेंड को three ratio two ratio one ratio में। पहली एंट्री हो गई बेटा कि कोई किसी मजदूर के परमात्मा की कृपा से किसी मजदूर के कोई चोट नहीं लगी, वो रिजर्व सारे का सारा हमारा अपने कैपिटल अकाउंट में बांट लीजिए। चलिए दूसरा हुआ, if a claim of workman compensation is चौबीस हजार, अब हमारा साठ हजार की गुल्लक है, उसमें चौबीस हजार का तो क्लेम आ गया। अब एंट्री क्या करेंगे सर, साठ में से चौबीस तो उनको देना पड़ेगा, तो एंट्री क्या करेंगे, workman compensation reserve account debit. कोई दिक्कत नहीं है, घबराइए मत बेटा, कुछ नहीं होने वाला। साठ हजार में से चौबीस हजार रुपये उनको देने पड़ेंगे, तो एंट्री क्या करेंगे, to provision for claim, to provision for claim कितना, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। चलिए अब साठ में से चौबीस उनको दे दिया, छत्तीस हजार रुपये जो बचा वो थ्री टू वन में डिवाइड कर लेंगे, two X to Y capital to Z, three two one में, थ्री टू वन में डिवाइड करेंगे कितना बनेगा बेटा, एटीन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड। ये लीजिए बेटा दूसरा केस। तीसरा केस, साठ का साठ ही क्लेम आ गया, तो साठ हजार पड़े थे, साठ का साठ क्लेम आ गया, तो जो अगर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का बैलेंस क्या होता है, क्रेडिट होता है, उसको क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे, टू प्रोविजन फॉर क्लेम। ये लीजिए बेटा साठ का साठ गया, हमारे लिए कुछ नहीं बचा। अगर क्लेम में पचहत्तर हजार रुपये आ गया क्लेम, तो क्या करें भाई साहब, हमारे पास गुल्लक में पड़े हैं साठ, क्लेम आ गया पिचहत्तर, तो क्या करेंगे, हमारे लिए लॉस है, लॉस एक नॉमिनल अकाउंट से लेंगे, लॉस एक नॉमिनल अकाउंट से लेंगे जिसका नाम है रीवैल्यूएशन अकाउंट। तो एंट्री क्या करते हैं, सबसे पहले वर्कमैन कंपनसेशन को डेबिट कीजिए, कितना डेबिट करेंगे, साठ, मेरे पास साठ ही है, और टू प्रोविजन फॉर क्लेम कितना होगा, सेवेंटी फाइव। मुझे पंद्रह हजार रुपये चाहिए, पंद्रह हजार कहां से लूंगा बेटा, मैं एक अकाउंट खोलूंगा, नॉमिनेशन नॉमिनल अकाउंट है ये, जो भी लॉस होते हैं यहां पर डाल देते हैं बेटा आप, पंद्रह हजार रुपये रिवैल्यूएशन अकाउंट में डाल देते हैं।
अब रिवैल्यूएशन कोई बंदा थोड़ा है, लॉस कौन देगा? लॉस एक्चुअल में आप लोग देंगे, लॉस ओनर ही देंगे, ए और बी लॉस देंगे। तो पंद्रह हजार के लॉस को बेटा अब इसके बाद एक एंट्री और करेंगे, इसी में पंद्रह हजार के लॉस को ट्रांसफर करेंगे ए बी सी में। ए बी सी की कैपिटल क्या होने वाली है? कम होने वाली है, तो क्या हो जाएगी? डेबिट हो जाएगी। A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation. Revaluation यहाँ पर आपने क्या किया था? डेबिट किया था। अभी मैं इसको ट्रांसफर करने वाला हूँ ए और बी को, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? क्रेडिट हो जाएगा। A B C to revaluation, जितना आपका रिवैल्यूएशन का लॉस है पंद्रह हजार पे, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे थ्री टू वन में। ये लीजिए बेटा, इस प्रकार से हम क्या करते हैं, ऐसे ही हमारा केस आता है किसका? इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन का। अब देखो बेटा, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व ये किस लिए बनाया जाता है? जो आपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करी है कहीं बाहर पर, उसकी, उसमें कोई फ्लक्चुएशन आ जाती है। जैसे कि मैंने शेयर मार्केट में लगाए पांच लाख रुपए, आज उसकी वैल्यू है चार लाख अस्सी हजार रुपए, तो बीस हजार इसकी वैल्यू कम हो गई ना। तो इस वैल्यू को, इस वैल्यू को बीस हजार रुपए को कवर करने के लिए गुल्लक बनाते हैं, जिसका नाम होता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। तो अगर आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में कमी आती है तो कहां से लेंगे आप? यहां से इन्वेस्टमेंट में ट्रांसफर करेंगे, ठीक है बेटा। तो अगर आपका, अगर वैल्यू ज्यादा हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, तब इन्वेस्टमेंट की वैल्यू ज्यादा हो गई है तो डेबिट कर देंगे। तो अब देखिए बेटा कैसे है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है तीस हजार रुपये, रिजर्व की वैल्यू, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है पांच लाख रुपए, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, सारे का सारा रिजर्व बांट लीजिए। Investment fluctuation reserve account debit to P to Q to R, old ratio में सारा बांट लेंगे। तीस हजार रुपये को मान लीजिए इक्वल इक्वल है, मैं इक्वल इक्वल मान रहा हूँ, इक्वल इक्वल बांट लीजिए। दूसरे में इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पांच लाख और वैसे, वैसे भी पांच लाख थी, कोई डिफरेंस नहीं आया तो सेम एंट्री दोबारा कर देंगे बेटा। तो जब आपने पांच लाख रुपए बिजनेस में लगाया था और पांच लाख रुपए ही अभी वैल्यू पड़ी है, कोई दिक्कत नहीं है, तो पांच लाख की वैल्यू लगा देंगे। उसके बाद आपकी मार्केट वैल्यू आती है इन्वेस्टमेंट की चार अट्ठासी, बारह हजार रुपए की कमी आ गई, तो क्या करेंगे? Investment fluctuation reserve account debit to investment में डालना पड़ेगा कितना? बारह हजार रुपये। तीस में से बारह हजार रुपये इन्वेस्टमेंट में डालना पड़ेगा, बाकी अठारह हजार रुपये को ए बी और सी में डिवाइड कर लेंगे इक्वल इक्वल, कितना? छः हजार, छः हजार और छः हजार। ये लीजिए बेटा, ऐसे ही आगे वाले केस हो जाएंगे बेटा इसी प्रकार से। तो ऐसे बेटा हमें क्या करना है, केस करना है। अब बेटा देखो क्या होता है, कई बार हम ये नहीं चाहते कि जो हमारे पास रिजर्व पड़े हैं और एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, हम उनको बांटना नहीं चाहते, हम उनको कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करना चाहते, हम उसको बांटना नहीं चाहते, तो क्या करेंगे, जैसे कि देखो बेटा ये है चालीस हजार रुपये जनरल रिजर्व है, प्रॉफिट एंड लॉस का ये इसको क्रेडिट बैलेंस मानते हैं, आप हमेशा पॉजिटिव सोचेंगे, बीस हजार का ये है, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस पंद्रह हजार का है। तो इस प्रकार से बेटा चालीस और बीस कितना हुआ, ये दोनों क्रेडिट बैलेंस है, क्रेडिट वालों को ऐड कर लीजिए, चालीस और बीस कितना हुआ साठ, पंद्रह हजार रुपये माइनस कर दीजिए तो डिफरेंस कितना आया, टोटल नेट इफेक्ट कितना आया पैंतालीस हजार का। अब वो क्या चाहते हैं, कहते हैं जिसकी एडजस्टमेंट एंट्री करो, एडजस्टमेंट एंट्री करनी है और without affecting their book value, मतलब हम इसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहते, हम इसको record the effect of following without affecting their book value. हमने इनको क्या करना है, हमने इसको रिकॉर्ड नहीं करना, they don't want to distribute. Sir record करना चाहते हैं, डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहते। वो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहते। तो डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहते, राइट ऑफ नहीं करना चाहते, वैसे का वैसे रखना चाहते हैं, तो क्या करते हैं? देखो बेटा क्या होता है, सिंपल सी बात, मैं आपको एक बात बताने वाला हूं, एग्जाम्पल समझिएगा, रट्टा नहीं है, ऐसे कर लो वैसे कर लो, रट्टा नहीं मारना बेटा आपने। देखो बेटा, मेरी गुल्लक में पड़ा था एक लाख रुपए, पुराने, पुराना समय याद करते हैं, राजन और रमन पार्टनर हैं, सिक्सटी फोर्टी, तो रमन को मिलता है सिक्सटी थाउजेंड, उसको मिलता है फोर्टी थाउजेंड। अगर इसको बांट लेते हैं, अगर इसको एक अप्रैल को बांटा, एक अप्रैल के बाद बांटा तो मिलेगा इसको फिफ्टी, इसको फिफ्टी। मैंने कहा आज बांट रमन, ये प्रॉफिट पुराना इकट्ठा किया हुआ है तो पुराने रेशो में बंटना चाहिए, नए में क्यों बटेगा? रमन कहता राजन बात तेरी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं पता है क्यों कह रहा हूं तेरे को ना बांटें, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि रिजर्व हमारी बिजनेस में पड़ा रहेगा ना, हमारी फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी बनेगी, सबको अच्छा लगेगा, हमारी फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी दिखेगी लोगों को। मैंने कहा तेरी बात तो ठीक है, बट बात सुन यार, तू मेरे को ऐसे बेवकूफ मत बना, मेरे को दस हजार रुपए का लॉस हो रहा है इसमें, अगर तू बाद में बांटेगा तो मुझे पचास मिलेगा, आज बांटते हैं तो मुझे साठ मिलेगा। रमन कहता है यार मैं तेरे साथ कोई बेईमानी नहीं करूंगा, मैं क्या करूंगा, मेरे को दस हजार रुपये जो बाद में बांटे तो मेरे को दस हजार रुपये एक्स्ट्रा मिल रहा है ना, मैं तेरे को वो दस हजार रुपये आज दे देता हूं। मैं गेन कर रहा हूं ना, जो गेन कर रहा है दस हजार रुपये का, वो दस हजार रुपये इसको ट्रांसफर कर देगा आज ही, तो इसको बाद में कितना मिलेगा पचास, दस इसको अभी मिल रहा है तो इसको कितना मिल गया साठ। यार रमन तेरी बात तो ठीक है यार, तू ऐसे कर, जितना तेरे को बाद में एक्स्ट्रा मिलने वाला है ना वो क्या कर, वो तू मुझे अभी दे दे, जो गेन करेगा वो बंदा देगा सेक्रीफाइस वाले को। बिल्कुल सही है। तो मुझे अब क्वेश्चन ऐसा करना हो तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, गेन और सेक्रीफाइस निकालना पड़ेगा। गेन वाला डेबिट होगा क्योंकि वो पैसा देगा, सेक्रीफाइस वाला क्रेडिट होगा क्योंकि उसके पैसा मिलने वाला है। तो गेन डेबिट सेक्रीफाइस क्रेडिट, तो क्या करेंगे बेटा, गेन और गेन, इसका दोनों का गेन और सेक्रीफाइस निकाल लेंगे, गेन और सेक्रीफाइस निकालेंगे बेटा, और गेन और सेक्रीफाइस निकाले, गेन will be debit. मान लीजिए सी ने गेन किया तो C's capital debit to A's capital to B's capital, ठीक है बेटा। तो जितना गेन कर रहे हैं, मान लीजिए गेन किया एक बटा नौ, तो पैंतालीस हजार का तीन बटा नौ, पंद्रह हजार रुपये उसने क्या किया, गेन किया, तो पंद्रह हजार रुपये से क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। सेक्रीफाइस किया पांच और दस से, एक बटा नौ और दो बटा नौ से, ठीक है। आप निकाल लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको एग्जांपल से बता रहा हूँ, कंसेप्ट बता रहा हूँ, कर लेंगे अपने आप आप बेटा, ठीक है। तो क्या करना है, इस प्रकार से इस एंट्री को बोलते हैं एडजस्टमेंट एंट्री। तो मैंने रीजन बता दिया, गेन वाला पैसे क्यों दे रहा है, ये डेबिट क्यों हुआ है, इसकी कैपिटल क्यों कम हो रही है, क्योंकि इसको बाद में ज्यादा मिलने वाला है बेटा, इसलिए कम हो रही है बेटा, ठीक है। ये एंट्री है कि अगर पार्टनर्स नहीं चाहते हैं कि हम गुडविल को क्या करें, हम जो अपने पास जनरल रिजर्व है, पी एंड एल है, इसको क्या करें, डिस्ट्रीब्यूट करें, ये बिजनेस में पड़ा रहे ताकि हमारे बिजनेस की वैल्यू क्या है, अच्छी रहे, फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी रहे। तो बेटा ये होता है, इस प्रकार से हम इसको करते हैं change in profit sharing ratio. और अब बेटा इस चैप्टर में बहुत सारी और एक्स्ट्रा चीजें भी बताते हैं हम, बताने वाले हैं हम, ठीक है बेटा, और इसको आराम से करेंगे। अब और हमारे ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए बेटा आप यूट्यूब तो सब्सक्राइब कीजिए ही कीजिए। यहाँ पर आपको डेली या दो दिन बाद या तीन दिन बाद जैसे ही शेड्यूल डिसाइड किया है कंपनी ने वैसा आपको वीडियो मिल जाएगी। और इसके साथ साथ अगर आप हमारे इतने तीन चार दिन वेट नहीं करने वाले, आपको है मुझे डेली एक चैप्टर से रिलेटेड और कंप्लीट वीडियो मिले, तो आप क्या कर सकते हैं बेटा, आपको आपके हाथ में मोबाइल है बेटा, थोड़ा सा यूज करना है अपने हाथ को, डिस्क्रिप्शन में जाइए, एक लिंक दिया हुआ है great geniuses ऐप का, वहां जाइए, उसको डाउनलोड कीजिए और डाउनलोड करने के बाद आप वहां से कोर्स बाय कर सकते हैं बड़े ही नॉमिनल रेट पे, और जिसमें आपको अकाउंट्स, बिजनेस, इकोनॉमिक्स, वैसे तो हर सब्जेक्ट का मिल जाएगा, सिक्स टू ट्वेल्थ हर सब्जेक्ट का आपको मिल जाएगा। जाइए वहां पर और लाइव क्लासेस के लिए जा सकते हैं, लाइव क्लासेस भी अवेलेबल है वहां पर। तो बेटा मिलते हैं यूट्यूब पे या फिर हम रिकॉर्डेड बैच में या फिर लाइव क्लासेस में। Thank you so much, have a nice day, good bye.